नमस्कार दोस्तों और हमारे यूट्यूब चैनल पर वापस स्वागत है जहां हम दुनिया भर के दिल्चस और आश्चर्य जनक तत्यों और कहानियों का पता लगाते हैं। पद्वान राम और उनकी बंदरों की सेना ने समुद्र पार करने और रावन द्वारा अफ़रंग की गई अपनी पत्नी सीता को बचाने के लिए लंका पहुचने के लिए बनाया था। जबकि राम सेतु के अस्तित्व को लेकर बहुत बहस है ये भारतिय विरासत और का एक महत्वपूर्ण प्रतीक बना हुआ है तो आये राम सेतु के बारे में पूरी जानकारी का पता लगाएं और इसके आसपास के रहसियों को जानने की कोशिश करें। राम सेतु के महत्व को समझने के लिए हमें भारत के इतिहास और पौरानिक कथाओं में तल्लीन करन उनका विवा सीता से हुआ था जो राजा जनक की पुत्री थी। रामायन एक महाकाव्य कविता है जो भगवान राम और उनकी पतनी सीता को लंका के राजा रावन से बचाने की उनकी यात्रा की कहानी बताती है। लंका तक पहुँचने के लिए भगवान राम और उनकी व इसका कई भाशाओं में अनुवाद किया गया है और इसे कला और साहित्य के विभिन रूपों में रूपांतरित किया गया है। कि राम सेतु को बनाने वाले चूना पत्थर का निर्मान सीपियों और अन्य समुद्री मलवे के संचे से हुआ है। दूसरों का मानना है कि इसे मनुश्यों द्वारा बनाया गया था। राम सेतु का निर्मान किसने और क्यों किया। इसके बारे में कई सिध्धान्थ हैं लेकिन इन में से किसी भी सिध्धान्थ का समर्थन करने के लिए कोई निर्नायक सबूत नहीं है। राम सेतु भगवान राम की भक्ती और उनके कर्तव्य के प्रती प्रतिबधता का प्रतीक है। ऐसा माना जाता है कि भगवान राम ने अपनी वानरों की सेना की मदद से पुल का निर्मान किया था और यह उनकी ताकत, साहस और द्रिर संकल्प का एक वसियत नामा है। राम सेतु भारतिय संस्कृती और विरासत का भी एक महत्वपूर्ण प्रतीक है। ये भारत के सम्रिध पौरानिक कथाओं और इतिहास की याद दिलाता है और यह सदियों से कला और साहित्य के कई कारियों का विशेय रहा है। इसके अलावा, राम सेतु हिंदूओं का एक मह भावित प्रभाव के कारण हाल के वर्षों में काफी विवाद का विशेय रहा है। भारत सरकार ने भारत और श्रीलंका के बीच एक शिपिंग नहर बनाने के लिए राम सेतु के आसपास के क्षेत्र को साफ करने के लिए एक पर योजना का प्रस्ताव दिया था जिसमें पुल की सनरचना को नुकसान पहुचाना शामिल होगा। ये प्रस्ताव पर्यावर अनविदों और धार्मिक समुहों के व्यापक विरोध के साथ मिला जिन्होंने तर्द दिया कि पुल एक पवित्रस्थल था और क्षेत्र की कोई भी गढ़बड़ी। हिंदू संस्कृत प्रती के प्रती अपमानजनक होगी। इसके अलावा समुद्री जीवन और स्थानिय पारिस्थिती की तंत्र पर परियोजना के संभावित प्रभाव के बारे में भी चिंता थी। भारत सरकार ने विभिन समुहों के कड़े विरोध का सामना करने के बाद 2008 में इस और रहस्यमई संरचना है जिसने सदियों से लोगों की कल्पना पर कबजा किया है। ये भारतिय पौरानिक कथाओं इतिहास और संस्कृती का प्रतीक है और यह उन लोगों में विस्मय और आश्चर्य को प्रेरित करता है जो इसे देखने आते हैं। जबकि इसकी उत्पत प्रतिक महत्व को भी पहचानने और संरक्षित करने की आवश्यक्ता है ताकि भविश्य की पीडियों के लिए इसका संरक्षन सुनिष्चित किया जा सके। राम सेतु की इस खोज में आज हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। हम आशा करते हैं कि इस वीडियो न करना ना भूले। दोस्तों अगले वीडियो में जल्दी ही मिलते हैं।